पाकिस्तान आज करो या मरो के मुकाबले में जो है न्यूजीलैंड के खिलाफ जो है वो शानदार जीत जो है वो दर्ज करी और न्यूजीलैंड जो है लगातार चौथी हार जो है वो आज बचा नहीं पाई और पाकिस्तान ने धमाकेदार शुरुआत से जो है वो जीत करी। पाकिस्तान ने जो है न्यूजीलैंड को जो है वो 21 रन से हरा दिया और पाकिस्तान की जो है वो सेमीफाइनल की दौड़ जो है वो वापस जो है वो लौट आई है। हुआ क्या है मैच में? मैच में जो है न्यूजीलैंड ने जो है 402 रन का विशाल लक्ष्य जो है पाकिस्तान को दिया था, लेकिन पाकिस्तान की टीम जो है 200 रन बना लिए थे उन्होंने 26 ओवर में। उसके बाद बारिश आ जाती है और बारिश से जो है वो खेल शुरू नहीं हो हो पाता है और पाकिस्तान जब बारिश आई थी तो 21 रन जो है वो आगे था। तो डकवर्थ लुईस के नियम कहता है कि पाकिस्तान जो है वो 21 रन से आगे थी, तो पाकिस्तान को 21 रन से जो है वो जीता घोषित कर दिया, जिसमें फ़खर ज़मान और बाबर आज़म। फ़खर ज़मान ने जो है इक्यासी गेंदों पे जो है 126 रन की पारी खेली और बाबर आज़म ने तिरसठ गेंदों पे छियासठ रन की पारी खेली और पाकिस्तान की जो है सेमीफाइनल की उम्मीद कायम है।